हाँ तो फ्रेंड्स गुण्वादनी तो आज हम जो रिफंड आप ड्यूटी आपको बताया सेक्शन सेवन्टीफोर में और अब हम बता रहे हैं आपको रिफंड आप ड्यूटी अंडर सेक्शन सेवन्टीफाई तो रिफंड ड्यूटी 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 74 में हमने बताया था कि export of goods as such या after use but without processing अब जब export of goods हम after further processing करेंगे तो इसका मतलब कि उसमें raw material imported भी हो सकता है उसके अलावा उसमें raw material domestic भी हो सकता है कुछ और उसके अंदर कुछ services भी लग सकती है इस पर हमने custom duty pay और कीवी हो सकती है इसमें हमें exercise duty pay हो सकती है और services के लिए हमने कुछ service tax पे कर रखा होता है तो export के लिए यदि हमने export किया further processing में तो ये custom duty भी हमें वापस मिलनी चाहिए यस exercise duty भी हमें वापस मिलनी चाहिए तो service tax भी वापस मिलना चाहिए हाँ जी तो ये जो तीनो duty है 75 के के तक ये तीनो duty वापस होंगी वापस होंगी यानि जो हमने custom duty पे की है उसके जो export कर रहे है उसमें जो रामर्टिय इंपोर्टेड है उस पर जो भी duty पे की है ये जो exercise duty पे की है या जो service tax पे की है उसका जो input credit होता है ओके तो ये सारी duty हमें बापस होगी तो ये duty drawback का मतला तीनों चीज़े ये पिलस ये ये सारा duty हमको बापस होगी तीनों ही duty बापस होंगी ओके लेकिन बापस होने के लिए चाहिए क्या लेकिन इसकी कुछ conditions है conditions क्या है condition है कि जो value of export value of export ठीक है value of export जो अचना रखेथ है ये जो है value of export क्यों आपस्ट को city यह जो बेल्यू अभी पर्सेंट और बेटेड बेटेड क्या मतलब 120 पर्सेंट और 140 पर्सेंट बेटेड एज नोटिफाइड जीटी बापस क्या होगी या तो जितनी बेल्यू अभी इंपोर्टेड गोड्स है वो जो है या तो हंड़ेड परसेंट या कुछ गोड्स स्पेसिफाइड किये रहे हैं उनके लिए बेटेड कर दी रही है कि 120-140 परसेंट उससे जादा होनी चाहिए चीक है उससे जादा होन चाहिए चीक है और यह जो बेटेड है यह रेट बनाया गया है कुछ के सब्सक्राइड है और कुछ के सब्सक्राइड है बंड यह अधा कि कि फेसाड़्यस रेट है कि इस ब्रांट रेट है कि दा बैंडिक कि अलग रρεί्ट है कुछ को आप सी पारले ले और यह जो रेटस हैं यह आपको याद मिटमीक आपको याद में करने हैं याद में करने कोश्चन में दिया होगा दिया होगा समझ में आया आपको के बल यह समझना बैल्ली ओप एक्सपोर्ट सुड़ भी मोर्दन हंड़ परसेंट अप बेट बैली ओफ इंपोर्ट गुर्स ठीक है बसरते यूटी बापस होगी बसरते ठीक है और लूटी बप्वाद के बच्पपर रहां होगी कोश्चन कोशव करते लूप दूब वाद़ एक्सक्परिश खाफोगी कोश्चन करते बालूब प्रच सक्थर आपको कुचन करते अन्यूटी होगी मुझन का तूब आपको क। नपक्परिपल्स द्यूटी ट्रोग है, डुमांड है, ठीक है? तीसरा केस है, जो ड्यूटी ट्रोग है, तो यह तीन कंडिसन्स होने चाहिए, ठीक है? यह तीन कंडिसन्स होने चाहिए, तब ही हमारा जो है, यह आपको एक्सपोर्ट ड्यूटी बापस होगी, द्यूटी द्रव बेत मिलेगी, बिदिन 30 देज ऑफ दमांद, किलस 6% इंट्रेट, इले अर बीक है, अटर खिया, अटर 30 देज, यानि यह Central Government आपको 6% ब्याज़ भी देगे, समय में आ गया है, के लिए? अब यह जो, गलत तरीके से, एक चौथा पांट और है, चौथा पांट यह है, यदि पीयों को लगता है, पीयों को लगता है, कि गुट्स बापस इसमगल हो सकता है, तो डैफर कर सकता है, यह बॉंड भरने के बाद देगा, यह बॉंड भरवा सकता है, चौथा केस क्या है, कि पीयों को यह लगता है, कि यह जो गुट्स है जिस पर ड्झाट रख कलेम करके एकशपोर्ट हो गय यह, रपस इंडिया मैं इंट्र हो سकता है, दूसरे पोर्ट पर यह असमगल हो सकता है, तो वो कहेगा, नहीं ची नहीं, duty drawback अभी नहीं मिलेगा आपको जब हम satisfy हो जाएंगे और माल बाहर पहुंच जाएंगे अतर देंगे या देगा तो क्या करेगा bond बरवा लेगा यदि हमको लगा कि smuggling हो रही है कुछ है तो यह आपका bond हम बना लेंगे ठीक है तो भई या यदि गलत तरीके से duty दी गई है तो दो महीने के अंदर duty बापस की गई है बापस की गई है तो दो महीने के अंदर सरकार दो महीने के अंदर department को लोटा दो बिना ब्याज के दो महीने के बाद लोटा आया तो शुरू से सुरू से ब्याज लगे रहा है यह दो महीने का भी benefit वेकार होगे है दो महीने का भी benefit दो महीने का भी benefit नहीं मिलेगा benefit हादी बात समझ्ज़ आती है कि यदी गोट सा अपने प्रोसेसिंग के बाद अभी तक हमने क्या पढ़ा था अंडर सेक्षन सेवन्टी फॉर पढ़ा था 74 में क्या था कि हमने जोंका क्यों एस सच वापस कर दिया तो दो परसेंट कट जाएगा एस सच दो साल में वापस कर दिया दो परसेंट कटेगा ठीक है और क्या पढ़ा था motor car है और personal goods है तो हमने क्या पढ़ा था first year, second, third, fourth में quarter one quarter two, quarter three 4%, 4%, 4%, 4%, 4% यहां 3%, 3%, 3%, 3%, 3% यहां 2, 5%, 5%, 5% और यहां 2%, 2%, 2%, 2% कर जाएगा other goods के लिए other goods के लिए हमने बता था first, second, third, fourth, fifth and six quarter है में यूं कीतियों बापस कर दो यहां 5% करता था, यहां 10%, यहां 10%, यहां 5%, यहां 5%, यहां 5% आर इन पीरियट के बाद में, दो साल के बाद में, यहां 4 बाद में, यहां 8 Shar शबीक के बाद में कुछ भी नहीं मिलता था, लेकिन ये जो 76 में no time limit, इसकी कोई time limit नहीं है, इसकी कोई time limit नहीं है, साथ इसका मतलब कुछ ना कुछ तो नुकसान हो गई होगा, तो एक हमने under section 69 भी तो बताया था, आप थुड़ा ही मती, under section 69, not to clear, for home conjunction, और आप export कर दीजे, export from port only, no duty, no duty, honey, ये भी बताया था आपको, honey, तो ये आपने 74, 79, 69 तो आपको पहले गदा रखा है, अब हम बता रहे हैं, 75 में, आपको ने जो goods import किया है, उसको फर्दर processing करके, उस आप आगे export कर दीजे, उस पर जो raw material लगा है, exported goods में, उस पर जो import duty दीए, वो वापस मिल जाईगा, जो export, excise duty दीए, यदि अपने local raw material यूज किया, वो वापस मिल जाईगी, कुछ उसमें servicers लिए हैं, उस पर service tax दिया है, वो वापस मिल जाईगा, ये सब duty drawback कहलाएगा, सब वापस मिल जाईगा, लेकिन वापस मिलने की सर्थ यह है, कि वो, जो value of export है, वो imported goods से जाता हो, नेगेटिव, value addition में, नेगेटिव, इसको red से लिखते हैं, नेगेटिव value addition में, value addition में, duty drawback बापस नहीं होगी, बाप, duty बापस नहीं होगी, बापस का मतलब drawback, duty बापस नहीं होगी, लेकिन याद तो क्या होता है, नेगेटिव में भी बापस होती है, नेगेटिव में भी बापस होती है, ठीक है, ये साथ मेट गया कुछ, मोर्टर का personal goods, हाँ जी, समझ में आया, तो भहिए ये, तीस दिन के बाद में 6% लेड़ा, लेकिन याद सरकार ने आप पर थोड़ी जी रहायत करी है, उसने दो महीने छोड़ तो दिये, लेकिन दो महीने पूरे नहीं हुए, तो भहिए जैसे तीन महीने बाद यदि वह करेंगे, तो दो महीने का देगी, आप तीन महीने बाद देखते हैं, तो पूरे तीन महीने का ले लेगी, समझना आया, तो गवर्मेंट कहींगी छोड़ती नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है, तो आपको समझ में क्या आया, कि एदि हम फर्दर प्रोसेसिंग करते हैं, कस्टम नहीं होने चाहिए, ज्यादा में भी अलगलग स्पेसिफाइड है, किसी में 100% कहते हैं, किसी में कहते हैं 120%, किसी में 150%, वो रेट हमें याद नहीं रखने हैं, वो अलगलग इंडस्ट्री के लिए अलगलग स्पेसिफाइड हैं, या अलगलग ब्रांड के लिए स्पेसिफ वो कोशन में दिया होगा ठीक है तो उसको आप याद नहीं रख सकते हैं और ना आपको रखना है कि साथ ही साथ ऐसा नहीं हो यह जादा हो और मार्केट वेल्ययव एक्सपॉर्ट काम हो तो मार्केट वैल्यू अभक्स भी डियूती डॉबेक जहादा होनी चाहिए और डूटी ट्रवक जो क्लेम की, यह दोड़ी 50 रुपे के लिए हम 40 रुपे के लिए फॉरम बढ़ने लगी, 50 रुपे से ज़्यादा होने चाहिए, यह 50 रुपे भी बढ़ा के कर देने चाहिए, उनको काफी बड़ी है मौन, है ना, क्योंकि उससे ज़्यादा तो एक वार स्मगल होगे, इसमें इलीगल तरीके से आ जाएगा, उसकेस में वो या तो ड्यूटी से मना कर सकता है, ट्रॉपेक से बुला भी बढ़ी, डैफर कर सकता है, जब प्रॉपर एक्सपोर्ट हो जाएगा, और जब हम सैटिस्फवाई हो जाएंगे, तब देंगे, यह कहेगा तीस दिन के अंदर देगी, यदि देर करती है गवर्मेंट, तो आपको 6% ब्याज देगी, तीस दिन के बाद से, ठीक है, और गलती से बे कर दिया, तो दौरा आप से वापस मागेगी, तो क्या करेगी, तो दो महीने के अंदर आप दे दो, तो कोई यह ब्याज नहीं लग जाएगा, इंटस लग जाएगा, तो गवर्मेंट मागे तो तुरान दे दो, ठीक है, बसकते हैं कि आपका, कोई डिस्टूट नहों या आपको लगता हो, कि गलत नहीं, तो यह हमने समझा, डूटी ड्रॉबैक, ठीक है, तो अब नेस्ट लेक्चर में हम आपको कराएंग baggage rules, thank you, thank you very much, any query you can ask at 9810425103, number assist पर लिखा भी है बोर्ड पर, thank you, thank you very much